Hello everyone, welcome back. Test number बारह, Allahabad high court A R O. ग्यारह टेस्ट ऑलरेडी कंप्लीट करा चुका हूँ। जितने भी स्टूडेंट हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटी के बटन को ज़रूर दबा देना। यह है यूट्यूब चैनल का लिंक। अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक ज़रूर करना। फेसबुक पेज पर जाइए, उससे जुड़ जाइए, फेसबुक पेज को लाइक कर लीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है टेस्ट नंबर बारह का, अमृतसर नगर की स्थापना किस सिख गुरु ने की थी? देखिए इंपॉर्टेंट प्रश्न है। देखिए सिख गुरु, सिखों के दस गुरु हुए, उनसे संबंधित जितने भी प्रश्न हैं हर एक टेस्ट में मैं एक एक करके कंप्लीट करा रहा हूँ, किसी में दो भी हो जा रहे हैं और मोस्ट इम्पोर्टेंट है। और परीक्षाओं की दृष्टि से चाहे वो लोअर पीसीएस हो आने वाला उत्तर प्रदेश का या एआरओ समीक्षा अधिकारी हो इलाहाबाद हाई कोर्ट से, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अमृतसर नगर की स्थापना जिस सिख गुरु ने की थी उनका नाम है गुरु रामदास। चलिए आगे देखते हैं। प्रश्न नंबर दो है, मराठा राज्य की स्थापना किसने की थी? तो मराठा राज्य की स्थापना किसने की थी? देखिए ये हैं ऑप्शन। देखिए इल्तुतमिश तो हो नहीं सकता, सबसे पहले इसको काट दीजिए। बाजी राव नहीं है, बालाजी विश्वनाथ भट्ट नहीं है, करेक्ट आंसर है शिवाजी ने की थी मराठा राज्य की स्थापना, इंपॉर्टेंट है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। शिवाजी की राजधानी थी कौन सी थी? शिवाजी की राजधानी वो थी Raigarh. Option number D correct हो जाएगा। अगला प्रश्न है, हुमायूं नामा किसने लिखी है? देखिए मोस्ट इम्पोर्टेंट है, मोस्ट इम्पोर्टेंट है और रिपीटेड भी है, बहुत बार रिपीट हुआ है। गुलबदन बेगम, गुलबदन बेगम ने लिखी थी हुमायूं नामा। आईन अकबरी के लेखक अबुल फजल हैं, इंपॉर्टेंट है, याद रखिए। मयूर सिंहासन का निर्माण किसने करवाया था? देखिए मयूर सिंहासन का जो निर्माण करवाया था वो शाहजहां ने करवाया था। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, ये समुद्रगुप्त लिखा है। अगला प्रश्न है, बाबरी मस्जिद कहाँ स्थित है? तो बाबरी मस्जिद जो स्थित है ऑप्शन नंबर डी अयोध्या में स्थित है। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। देखिए अगला जो प्रश्न है प्रश्न नंबर सात, निम्नलिखित को रचनाओं एवं उनके लेखकों के साथ सुमेलित करें। तो ये हैं देखिए रचनाएं, ये हैं उनके लेखक। अब इनको करना है सुमेलित। देखिए तुजुक ए जहांगीरी, ये क्या है? जहांगीर की आत्मकथा जहांगीर ने लिखी है। नुस्खा ए दिलकुशा, इसके लेखक कौन है? भीमसेन बुरहानपुरी। बाबरनामा बाबर लेखक हैं और पादशाहनामा अब्दुल हमीद लाहौरी हैं। सारी की सारी इंपॉर्टेंट है, फिर से मिलवा देते हैं। तुजुक ए जहांगीरी जहांगीर ने लिखी है, नुस्खा ए दिलकुशा भीमसेन बुरहानपुरी ने लिखी है, बाबरनामा बाबर ने लिखी है, पादशाहनामा अब्दुल हमीद लाहौरी ने लिखी है। इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं।
आदि ग्रंथ का संकलन तथा स्वर्ण मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? देखिए इंपॉर्टेंट है, आदि ग्रंथ का संकलन तथा स्वर्ण मंदिर का निर्माण कराया था गुरु अर्जुन देव ने। इंपॉर्टेंट है, इतना भी पूछा जा सकता है स्वर्ण मंदिर का निर्माण सिखों के किस गुरु ने कराया? तो गुरु अर्जुन देव ने कराया। अगला प्रश्न और इम्पोर्टेंट प्रश्न क्या है, वो है पुर्तगाली गोवा कॉमा दमन एवं दीव पर कब तक शासन करते रहे? बताइए करेक्ट आंसर क्या होगा इनमें से। पुर्तगाली गोवा और दमन दीव पर कब तक शासन करते रहे? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा 1961 तक करते रहे। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। इंपॉर्टेंट है, याद रखना। अगला, निम्नलिखित यूरोपीय कंपनियों में से भारत में सबसे पहले कौन आया? सबसे पहले कौन आया इनमें से? पुर्तगाली, डच, फ्रांसीसी, अंग्रेज। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा सबसे पहले पुर्तगाली आए थे। अगला प्रश्न, किस सिख गुरु को सच्चा पातशाह कहा जाता है? तो गुरु गोविंद सिंह को सच्चा पातशाह कहा जाता है। नेक्स्ट, गुरु गोविंद सिंह की मृत्यु के बाद किसने सिखों का नेतृत्व किया? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा बंदा बहादुर ने गुरु गोविंद सिंह की मृत्यु के बाद सिखों का नेतृत्व किया। नेक्स्ट प्रश्न है, नेक्स्ट प्रश्न और इम्पोर्टेंट प्रश्न है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के लिए। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के विद्रोह के नेता को उनके केंद्र के साथ सुमेलित करें। तो ये हैं देखिए केंद्र और ये हैं अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के विद्रोह से संबंधित उन केंद्र के नेता। तो देखिए लखनऊ जो है, लखनऊ में शुरू करते हैं, बेगम हजरत महल, बिहार में कुंवर सिंह, इलाहाबाद में लियाकत अली और दिल्ली में बहादुर शाह द्वितीय। देखिए दिल्ली लिखा है तो बिहार में हो गए कुंवर सिंह, लखनऊ में हो गए बेगम हजरत महल, इलाहाबाद का लियाकत अली सुमेलित है और दिल्ली का बहादुर शाह द्वितीय सुमेलित है। चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, रणजीत सिंह किस मिसल से संबंधित है? देखिए जो रणजीत सिंह थे वो सुकरचकिया मिसल से संबंधित थे, मुकरचकिया कुछ नहीं है, बौद्ध धर्म से संबंधित नहीं थे। ए करेक्ट हो जाएगा, रणजीत सिंह सुकरचकिया मिसल से संबंधित है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, याद रखना। अगला प्रश्न है, अमृतसर की संधि कब, अमृतसर की संधि कब और किसके बीच हुई थी? तो बताइए कब और किसके बीच हुई थी अमृतसर की संधि? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका, ये 1809 में तो हुई थी, लेकिन ये चार्ल्स मेटकाफ और रणजीत सिंह के बीच हुई थी। बाबर और अकबर से इसका कोई संबंध नहीं है, याद रखना। नेक्स्ट, रणजीत सिंह की राजधानी थी, रणजीत सिंह की राजधानी थी लाहौर, सी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न क्या है देखिए, जब उन्नीस सौ उनतालीस में नादिर शाह ने भारत पर आक्रमण किया तब दिल्ली का सुल्तान कौन था? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। उन्नीस सौ उनतालीस में नादिर शाह ने जब भारत पर आक्रमण किया तब दिल्ली का सुल्तान था रंगीला, मोहम्मद शाह रंगीला।
कोहिनूर हीरा छीन के ले गया था इससे, और घो, अच्छी घोड़ों के नस्ल भी ले गया था। जो अच्छी घोड़े के नस्ल थे, अच्छी नस्ल के जो घोड़े थे उनको भी लूट कर ले गया था। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? इनमें से बताना। देखिए निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है। मल्टी डायमेंशनल प्रश्न आ गया। पहला, पुर्तगालियों ने भारत में तंबाकू की खेती की शुरुआत की, करेक्ट है। पुर्तगालियों ने भारत में जहाज निर्माण की शुरुआत की, ये भी करेक्ट है। पुर्तगालियों ने भारत में प्रिंटिंग प्रेस की शुरुआत की, ये भी करेक्ट है। तो सभी के सभी कथन सत्य हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस युद्ध के बाद अंग्रेजों का पूरे भारत पर नियंत्रण हो गया? बताइए किस युद्ध के बाद अंग्रेजों का पूरे भारत पर नियंत्रण हो गया? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा बक्सर का युद्ध। बक्सर के युद्ध के बाद अंग्रेजों का पूरे भारत पर नियंत्रण हो गया। इसी युद्ध को अंग्रेजी शासन की नींव भारत के अंदर, ये अंग्रेजी शासन की नींव बोला जाता है इस युद्ध को, क्योंकि इस युद्ध में अंग्रेजों की विजय हुई थी और पूरे भारत पर उनका आधिपत्य हो गया था। रॉबर्ट क्लाइव के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? बंगाल का प्रथम गवर्नर रॉबर्ट क्लाइव था, करेक्ट है। इलाहाबाद की संधि जो 1765 में हुई थी, इसी के शासनकाल में हुई थी, ये भी करेक्ट है। बंगाल में द्वैध शासन इसी ने लागू किया था, ये भी करेक्ट है। तो सारे के सारे प्रश्न ऑप्शन सही हैं रॉबर्ट क्लाइव के बारे में। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। बहुआयामी प्रश्न है इक्कीसवां भी। निम्नलिखित में से लॉर्ड कॉर्नवालिस के विषय में कौन सा कथन सही है? भारत में नागरिक सेवा का जनक है, करेक्ट है। स्थायी बंदोबस्त लागू किया, करेक्ट है। उपर्युक्त दोनों सही हैं, उपर्युक्त दोनों गलत हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो सी हो जाएगा, क्योंकि नागरिक सेवा का भी जनक है और स्थायी बंदोबस्त भी लागू किया किसने? लॉर्ड कॉर्नवालिस ने। चलिए आगे देखते हैं प्रश्न नंबर बाईस, किसने स्वयं को बंगाल का शेर कहा? तो देखिए बंगाल का शेर जो कहा कॉर्नवालिस ने नहीं कहा, क्लाइव ने नहीं, हेस्टिंग ने नहीं, लॉर्ड वेलेजली ने स्वयं को बंगाल का शेर कहा। ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, पूछा जा सकता है परीक्षा में। अगला है, पिंडारियों का दमन किसने किया? देखिए पिंडारियों का जो दमन किया है वो वो लॉर्ड हेस्टिंग ने किया है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। लॉर्ड हेस्टिंग ने पिंडारियों का दमन किया। नेक्स्ट, भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? वो थे लॉर्ड विलियम बेंटिक, भारत के प्रथम गवर्नर जनरल। नेक्स्ट प्रश्न है, राजा राम मोहन राय के सहयोग से किस गवर्नर जनरल ने सती प्रथा समाप्त कर दी थी? तो बताइए किसने की थी? यह भी की थी लॉर्ड विलियम बेंटिक ने। सी करेक्ट हो जाएगा। सती प्रथा का अंत किया था राजा राम मोहन राय के साथ मिलकर। अगला प्रश्न, बरेली में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेता कौन था? तो देखिए जो नाना साहब थे वो तो कानपुर में थे, बेगम हजरत महल लखनऊ में, रानी लक्ष्मीबाई कहाँ? झांसी में। तो खान बहादुर खान हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। खान बहादुर खान बरेली में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के नेता थे। नेक्स्ट प्रश्न है, तात्या टोपे का वास्तविक नाम क्या था? ये तात्या लिखा है, तात्या, तात्या इस तरह से, थोड़ी प्रिंटिंग त्रुटि है। तो तात्या टोपे का वास्तविक नाम था क्या था बताइए? देखिए सिद्धार्थ तो महात्मा बुद्ध के बचपन का नाम था, महेश दास बीरबल का नाम है, तो ना ये होगा ना ये होगा। आत्माराम पांडुरंग ये भी नहीं होगा, रामचंद्र पांडुरंग। तो तात्या टोपे का वास्तविक नाम है क्या है? रामचंद्र पांडुरंग। देखिए बाहर थोड़ी नॉइस हो रही है इसलिए वीडियो में आ सकती है, आप पढ़ाई में ध्यान दीजिए। मिस्र की सभ्यता को कौन सी नदी का वरदान कहा जाता है? तो मिस्र की सभ्यता को कौन सी नदी का वरदान कहा जाता है? देखिए गंगा नदी तो इंडिया में बहती है, ये तो होगा नहीं। कोसी भी भारत की है। मिस्र की सभ्यता कहाँ की है? अफ्रीका की है। तो हुगली भी इंडिया की है, तो नील नदी करेक्ट हो गया इसका। चलिए अगला देखते हैं। पोप का शहर है। देखिए रोम को जो है पोप का शहर कहा जाता है और गगनचुंबी इमारतों का शहर न्यूयॉर्क है, ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट, विश्व में क्षेत्रफल की दृष्टि से कौन सा महाद्वीप सबसे बड़ा है? तो देखिए विश्व में क्षेत्रफल की दृष्टि से जो महाद्वीप सबसे बड़ा है वो है एशिया, और हम एशिया में ही रहते हैं। अगला प्रश्न, सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? तो बताइए सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है इनमें से? वो है ग्रीनलैंड। ग्रीनलैंड सबसे बड़ा द्वीप है, इम्पोर्टेंट है। जोग जलप्रपात किस राज्य में है? तो जोग जलप्रपात है कर्नाटक राज्य में। इसका दूसरा नाम गरसोप्पा भी बोलते हैं जोग को, शरावती रिवर पर है ये। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? बहुआयामी प्रश्न आ गया। आगरा यमुना नदी के किनारे बसा है, करेक्ट है। मथुरा भी यमुना नदी के किनारे बसा है, करेक्ट है। दिल्ली यमुना नदी के किनारे बसा है, करेक्ट है। सभी कथन सत्य हैं, तो बिल्कुल सत्य हैं। अगला प्रश्न है, तिब्बत की मानसरोवर झील से इनमें से कौन सी नदी निकलती है? बताइए कौन सी नदी निकलती है इनमें से? देखिए गंगा तो गौमुख से निकलती है, गंगोत्री से, यमुना यमुनोत्री से निकलती है, नर्मदा अमरकंटक से निकलती है, बची ब्रह्मपुत्र निकलती है तिब्बत की मानसरोवर झील से। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है और इसको दूसरी तरह से भी घुमा के पूछा जा सकता है कि इनमें से कौन सी नदी है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी का उद्गम भारत के अंदर से ना होकर भारत के बाहर से है। तो इस तरह के प्रश्न में जो उत्तर सही होता है वो ब्रह्मपुत्र भी सही हो सकता है, सतलज भी सही हो सकता है और सिंधु भी सही हो सकता है कि तीनों की तीनों नदियाँ तिब्बत से के आसपास से या मानसरोवर झील के आसपास से निकलती हैं। नागार्जुन सागर परियोजना किस राज्य की है? तो नागार्जुन सागर परियोजना जो है वो आंध्र प्रदेश की है और किस नदी पर है? कृष्णा नदी पर है और ये मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न है।
अगला प्रश्न है, कौन सा कथन सही नहीं है इनमें से? चलिए पढ़ते हैं एक एक करके सबको, कौन सा सही नहीं है बताना है। भिलाई इस्पात संयंत्र छत्तीसगढ़ में है, करेक्ट। दुर्गापुर इस्पात संयंत्र पश्चिम बंगाल में, करेक्ट, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनना। राउरकेला इस्पात संयंत्र उड़ीसा में है, करेक्ट है। बोकारो इस्पात संयंत्र केरल में है, ये गलत है, ये केरल में नहीं है बोकारो, बल्कि बोकारो झारखंड में है। तो इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है? तो ये ही सही नहीं है, ये तीनों के तीनों ऊपर वाले सही हैं। चलिए आगे देखते हैं। कलपक्कम नाभिकीय केंद्र कहाँ स्थित है? कौन सा कलपक्कम क्या है? एक नाभिकीय केंद्र है। <clears throat> अलग से भी प्रश्न पूछ लिया जा सकता है। तो ये है चेन्नई तमिलनाडु में। चलिए आगे देखते हैं। ग्रीन पीस का मुख्यालय कहाँ स्थित है? बताइए कहाँ स्थित है ग्रीन पीस का मुख्यालय? ये है एम्स्टर्डम में, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट, सुमेलित करना है, सुमेलित करना है इनको। पेंसिल ऊपर कहाँ चली गई? अरे नीचे आओ। चलिए तो निम्नलिखित को सुमेलित करना है। पहला है हंगुल परियोजना 1970, ये करेक्ट है। कस्तूरी मृग परियोजना 1972, ये भी करेक्ट है। बाघ परियोजना 1973, अभी पूछा था उत्तर प्रदेश प्रारंभिक परीक्षा पीसीएस में, और उन्होंने दिया था यहाँ 72, गलत दिया था, डिलीट किया क्वेश्चन। गिर सिंह परियोजना 1973। तो देखिए जो सारे के सारे प्रश्न हैं इनका जो ऑप्शन है सही मिलान है इनके सामने, तो इनको ऐसे याद कर लीजिए। फिर से एक बार बता देते हैं। हंगुल परियोजना 1970, कस्तूरी मृग परियोजना 1972, बाघ परियोजना 1973, जिसको बोला जाता है प्रोजेक्ट टाइगर, कहाँ? सबसे पहले उत्तराखंड के कॉर्बेट पार्क में, जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क में। गिर सिंह परियोजना गिर गुजरात में, गुजरात के शेर 1973। तो सभी का सही मिलान है। नेक्स्ट देखते हैं 40, विश्व जल दिवस मनाया जाता है। देखिए 16 सितंबर को तो नहीं मनाया जा सकता क्योंकि 16 सितंबर को मनाया जाता है ओजोन दिवस, 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है, तो 22 मार्च को विश्व जल दिवस मनाया जाता है, इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे देखते हैं। विश्व ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? ये बताया था 16 सितंबर को विश्व ओजोन दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, विश्व में सर्वप्रथम जैविक विविधता शब्द का प्रयोग किसने किया था? बताइए किसने किया था? देखिए जॉन मेंडल ने तो अनुवांशिकी के नियम दिए थे, वॉल्टर जी रोसेन, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा जैव विविधता का प्रयोग शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम वॉल्टर जी रोसेन ने किया था। नेक्स्ट है, नंदा देवी जैवमंडल रिजर्व कहाँ स्थित है? बताइए कहाँ स्थित है? देखिए नंदा देवी नैना देवी दोनों के दोनों उत्तराखंड में स्थित हैं, याद रखना। अगला प्रश्न है, मानस जैवमंडल रिजर्व किस राज्य में है? तो मानस जैवमंडल रिजर्व केरल में नहीं है, त्रिपुरा में नहीं है, कर्नाटक में नहीं है। करेक्ट आंसर हो जाएगा असम में है मानस जैवमंडल रिजर्व। अगला बताना है कौन सा कथन सही है इनमें से। भारतीय वन्य जीव संरक्षण अधिनियम वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर में लागू किया गया था। करेक्ट है, इतने सालों से पढ़ रहे हो पता ही होगा। वन संरक्षण अधिनियम वर्ष उन्नीस सौ अस्सी में लागू किया गया था, ये भी करेक्ट है। अगला है, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम वर्ष उन्नीस सौ छियासी में लागू किया गया था, ये भी करेक्ट है। तीनों कथन सत्य हैं, बिल्कुल सत्य हैं। फिर से एक बार रिवाइज करवा देते हैं। भारतीय वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर में, वन संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ अस्सी में, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी में। देखिए अंतर क्या है, भारतीय वन्य जीव संरक्षण है यहाँ पर उन्नीस सौ बहत्तर, यहाँ वन संरक्षण है, मतलब ये वन के जीव को संरक्षित करो, यहाँ वन को संरक्षित करो, यहाँ पूरे पर्यावरण को संरक्षित करो। कब करो? उन्नीस सौ छियासी में करो, इसको उन्नीस सौ अस्सी में करो, इसको उन्नीस सौ बहत्तर में करो। तीनों के तीनों कथन सत्य हैं, मोस्ट इम्पोर्टेंट हैं, अलग-अलग भी पूछे जा सकते हैं वैकल्पिक प्रश्न बनाकर। चलिए आगे बढ़ते हैं। छियालीसवां प्रश्न क्या कहता है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? चलिए, पन्ना जैव मंडल रिजर्व मध्य प्रदेश में है, बिल्कुल करेक्ट है। शेष चलव जैव मंडल रिजर्व आंध्र प्रदेश में, ये भी करेक्ट है। अचानक मार अमरकंटक मध्य प्रदेश में स्थित है, ये भी करेक्ट है। नीलगिरी जैव मंडल रिजर्व उत्तर प्रदेश में है, बताइए क्या नीलगिरी जैव मंडल रिजर्व उत्तर प्रदेश में है? ये भी करेक्ट है। गलत, ये उत्तराखंड में है। कौन कौन सो रहा मैं यही देख रहा था। तो नीलगिरी जैव मंडल रिजर्व कहाँ है? ये उत्तर प्रदेश में ना होकर उत्तराखंड में है। चलिए अगला देखते हैं, सर्वाधिक राज्यसभा सीटों वाला राज्य कौन सा है? तो देखिए पहले भी बताया है मैंने अपने टेस्ट में, सर्वाधिक राज्यसभा सीटें जो हैं वो किसमें, वो उत्तर प्रदेश राज्य में है सबसे ज़्यादा, कितनी है? इकतीस, और लोकसभा सीटें भी सबसे ज़्यादा यहीं पर हैं, कितनी हैं? अस्सी। अगला प्रश्न देखिए आगे, अगला प्रश्न इसी से संबंधित, सर्वाधिक लोकसभा सीटों वाला राज्य कौन सा है? तो वह भी उत्तर प्रदेश ही है, कितनी है? अस्सी हैं। अगला प्रश्न, कौन सा संविधान संशोधन अधिनियम भारत बांग्लादेश के मध्य भूमि समझौता है? देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, सौबा है, तो सौबा संविधान संशोधन अधिनियम दो हज़ार पंद्रह में हुआ था, इंपॉर्टेंट है, याद रखना इसको। भारत और बांग्लादेश के बाद बांग्लादेश के साथ भूमि समझौते से संबंधित है। कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन देशों में शीर्ष स्थान पर निम्नलिखित में से कौन सा देश है? तो बताइए सबसे ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड कौन सा निकलता है इनमें से पहले नंबर पर? इंडिया, यूरोपीय संघ, कार्ब, अमेरिका या चाइना?
करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका चीन जो है वो सबसे ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन करता है, कितना? तीस प्रतिशत परसेंटेज में। इसके बाद अमेरिका है, इसके बाद यूरोपीय संघ है और हम निकालते हैं चौथे स्थान पर। तो देखिए ये जो क्रम है ये इसी क्रम में कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन कर रहे हैं यह देश। भारत चौथे स्थान पर है, अमेरिका दूसरे स्थान पर है, पहले स्थान पर चीन है और तीसरे स्थान पर यूरोपीय यूनियन है। तो देखिए पचास के पचास प्रश्न मोस्ट इम्पोर्टेंट हैं और कंप्लीट हो गए हैं। ये बारहवां टेस्ट था, ग्यारह टेस्ट ऑलरेडी कंप्लीट करा चुके हैं, अपलोड हो चुके हैं। सबको एक एक बार रिवाइज़ कर लेना। अगर किसी प्रश्न में त्रुटि लगे कुछ, कोई त्रुटि नहीं है वैसे, तो कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। कुछ चेंज करना हो पढ़ाने के तरीके में, समय में, तब भी बता दीजिए कमेंट करके। हाँ, कमेंट करके ये ज़रूर बताइए किसके कितने सही हुए। अगर पैंतीस या चालीस के बीच में सही कर रहे हो तो आपकी तैयारी अच्छी है। एक बार अभी रिवाइज़ कर लेना, एक बार जब टेस्ट हो उससे दो तीन दिन पहले रिवाइज़ कर लेना। बहुत सारे प्रश्न सीधे सीधे इसी टेस्ट से आपको पेपर में मिल जाएंगे। यूपीपीएससी लोअर के लिए अलग से टेस्ट सीरीज़ प्रोवाइड करा दी जाएगी, लेकिन इसको भी रिवाइज़ कर लेना, ये उसके लिए भी बेनिफिट है। तो चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।